नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप CUET में यूनिवर्सिटीज कैसे Choose करोगे, वो कौन कौन से क्राइटेरिया हैं जिसकी बेसिस पे आपको अपने विश्वविद्यालय या अपने पसंदीदा विश्वविद्यालय को Choose करना है। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा जिससे आपका कोई भी वीडियो मिस ना होने पाए, और ऑफकोर्स इस वीडियो को लाइक तो करना ही है। कमेंट कीजिएगा आपके पास कोई प्रॉब्लम यदि इस वीडियो के बाद भी रह जाता है तो, क्योंकि मैं एक सिंगल कमेंट को पिक आउट करता हूं, जैसा इस वीडियो के लिए भी मैंने किसी का कमेंट पिक आउट किया है। वहां पे कमेंट दिख रहा था कि सर बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो रहा है कि हम लोग CUET के इस इतने सारे यानी 40 प्लस University जो कि बस सेंट्रल University है, बाकी बहुत सारे प्राइवेट University है, तो कंफ्यूज हो रहे हैं सर कैसे Choose करें। तो मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जिसकी बेसिस पे आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। Choose करने का जो सबसे पहला आंख बंद करके तरीका है वो है अपना एक ड्रीम University. बचपन से हम लोग सोचते हैं कि हमें इस विश्वविद्यालय में पढ़ने का मौका मिलना चाहिए, जैसे कि BHU अपने आप में एक ड्रीम University बच्चों का मानना है, कई सारे उसके रीजन है। तो BHU अगर आपका ड्रीम University है तो सोचना ही नहीं, उसको तो आपको Choose करना ही है। दूसरा आता है नेटिव University. नेटिव University का मतलब ये हो जाता है कि आप रहने वाले जिस स्टेट के हो उस स्टेट में भी एक सेंट्रल Universities होता है या उसके आसपास कोई University होगा, तो आप उस University को अपने कोर्स के अकॉर्डिंग जरूर Choose कर सकते हैं। तीसरा ये है कि आप कोर्स इजिली अवेलेबल किस University में है, यानी कोर्स वाइज University Choose करना है, क्योंकि जरूरी नहीं है कि आप जिस कोर्स को पसंद करते हो, जिस कोर्स को आप ऑफर कर रहे हो, वो कोर्स वो University भी ऑफर कर रही है। तो ऐसे में मजबूरी है कि आपको एक बार उस University के कोर्स को क्या करना पड़ेगा, ओवरव्यू करना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग आपको University Choose करना पड़ेगा। और तीसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे लगता है इस पर भी बात होने जा, हो जानी चाहिए, और वो है इकोनॉमिकली फेवरेबल Universities, यानी आपको आर्थिक रूप से कौन से विश्वविद्यालय जो है वो फेवर करेगा उस पर भी विचार होना चाहिए। जैसे हर किसी के लिए आसान नहीं है DU में जाके पढ़ाई करना। DU means कोई एक कॉलेज नहीं है, DU के बहुत सारे कॉलेजेस हैं, यानी मैं किसी कॉलेज की बात कर रहा हूं तो क्योंकि DU मान लो अपना फीस आपको एक बार कम कर सकता है, मे बी आपको हो सकता है कोई स्कॉलरशिप मिल जाए या रिजर्वेशन की वजह से, या आप टॉप कोई रीजन हो सकता है जिसके साथ आपकी फीस या फिर आप अफोर्ड कर सकते हो उसका फीस, लेकिन जरूरी नहीं है कि आप वहां का इन्वायरमेंट भी अफोर्ड कर लो। वहां का रहने और खाने का खर्चा अपने आप में बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे में मिडिल क्लास फैमिली या मिडिल लोअर क्लास फैमिली के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो BHU प्रीफर करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो कोर्स की फीस है वो बहुत ज़्यादा जेन्यून है। बीए के लिए मात्र छः हज़ार रुपये में लगभग आप पूरे तीन साल की पढ़ाई कर लोगे, मान लो आठ हज़ार रुपये अगर आपका रेगुलर फी पे हो जाता है तब। बाकी उसका पेड सीट का मैं बात अलग नहीं कर रहा हूं या एफिलेटेड की बात नहीं कर रहा हूं। उसी तरीके से इलाहाबाद में भी फीस लगभग ठीक ठाक है, फेवरेबल भी है, और BBAU फेवरेबल ही है, लखनऊ फेवरेबल भी है, और कई सारे ऐसे Universities हैं जहां पे आप लगभग बहुत ही कम पैसे में जाके JMI और JNU, JMI तो मान लो अपने आप को बाहर कर लिया CUET से, JNU वहां पे तो आपको उल्टा पैसे मिलते भी हैं।
तो मेरा कहने का मतलब यह है कि आप यूनिवर्सिटीज का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी जो ऑफरिंग कोर्स की लिस्ट है, वो आप एक बार जरूर देखो। मैं आपको आइडिया देता हूँ, ट्रिक देता हूँ, आप उसको अपनाना। जैसे कि मान लो एक स्टूडेंट है, ठीक है, अब वो स्टूडेंट क्या चाहता है कि मुझे बीए करना है। अब बीए के लिए क्या क्या ऑप्शन हो सकते हैं? पहला तो BHU से बीए कर सकता है वो, इलाहाबाद से बीए कर सकता है वो, बीबीएयू से वो कर सकता है, DU से कर सकता है, JNU से लैंग्वेज से कर सकता है, बाकी सब्जेक्ट से नहीं कर सकता है। उसी तरीके से बहुत सारे यूनिवर्सिटीज हैं, आप जाओ और देखो, अपना कोर्स उसमें देखो, हाँ अच्छा इस कोर्स की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अब सपोज कि उसने बीए करने का सोचा है, अब वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जाएगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में देख रहा है कि मुझे DU के लिए तो जीटी और लैंग्वेज ये लोग कंपलसरी कर रहे हैं, साथ ही साथ बोल रहे हैं कि आपको कम से कम 3 डोमेन देना पड़ेगा, वो बोल रहे हैं, और उन्होंने डोमेन का एक लिस्ट बना रखा है। तो आप यहां पे एक चीज देखिए कि आपने जीटी और लैंग्वेज ले लिया है, अब ये जीटी और लैंग्वेज आपके BHU में भी काम आ जाएगा, आपके बीबीएयू में काम आ जाएगा, इलाहाबाद में काम आ जाएगा, आपके एएमयू में काम आ जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इस तरीके से कई सारे यूनिवर्सिटीज में आप सिंगल एक सेक्शन या दो सेक्शन के पेपर से जाके अपना एडमिशन करा सकते हो। इस पूरे प्रोसेस को समझने के लिए BHU पाठशाला का सिंगल वीडियोस फॉलो करो। जैसे मैं अभी वीडियोस कैसे बना रहा हूं, BHU से बीए करना है तो क्या करें, इलाहाबाद से बीए करना है तो क्या करें, आपको इलाहाबाद से बीकॉम करना है तो क्या करें, DU से बीए करना है तो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। मैं सिंगल वीडियो ऑफर कर रहा हूं आपको, आपको पूरे वीडियोस देखने और फॉर्म लगभग इस महीने के लास्ट में भरना, जल्दबाजी मत करो, क्योंकि हो सकता है आप क्या करोगे, मिस कर जाओगे। क्या जरूरत है इतनी जल्दी फॉर्म भरने का, फॉर्म तो छूट नहीं जा रहा है। तो आप इस महीने तक लगभग रुक जाओ, मैं आपको खुद ही ऑफर करूंगा कि फाइनली अब जाइए, अब दरवाजा खुल चुका है, फॉर्म भरिए। मेरा कहने का मतलब यह है, जब तक आप पूरे University के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को नहीं जान जाते हो, आप खुद एक डिजर्विंग पर्सन हो किस कोर्स के लिए ये नहीं जान जाते हो, आपकी चॉइसेस आप यूनिवर्सिटीज क्या नहीं जान जाते हो, तो ऐसे में बिना इन सब चीजों बातों को जाने हुए एडमिशन के बारे में सोचना सही नहीं है। सो प्लीज BHU पाठशाला का हर एक वीडियो देखें, और मैं अभी स्मार्ट बोर्ड पे कई सारे वीडियोस ले आऊंगा, उसको फॉलो कर लेना। होपफुली इन सभी पॉइंट्स पे अगर आप एक बार नजर डालोगे तो कहीं ना कहीं डिसाइड कर पाओगे कि कौन-कौन सा ऐसे University है जहां पे आप जाके पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है। सो प्लीज BHU पाठशाला को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। BHU पाठशाला पे कोर्स रन कर रहा है, अगर आपको कोर्स ज्वाइन करना है मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपके लिए CUET की प्रिपरेशन हमारे यहाँ कराई जाती है। व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, कॉलिंग नंबर भी दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। मुस्कुराते रहें, हर हर महादेव, बहुत सारी शुभकामनाएं।